Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे YouTube channel JR Tutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कॉलरशिप का वीडियो सीरीज लेकर आ गया दोस्तों, जिसमें आज के दिन हम लोग पढ़ने वाले जो टॉपिक है हमारा दोस्तों वो है what is whole number, natural number, integers, rational number and irrational numbers. यानी कि आज के इस वीडियो में आपको जो मैथ्स का जो बेसिक चीज होता है ना वो आपको पता चलेगा, क्योंकि यार बहुत सारे लोग का रिक्वेस्ट आ रहा था कि सर हम लोग को ना ये भी समझ में नहीं आता कि कौन सा Rational नंबर है, कौन सा Irrational नंबर है, Whole नंबर किसको बोलते हैं, Natural नंबर किसको बोलते हैं। तो there are so many students जो अभी अच्छे अच्छे स्टैंडर्ड में पहुंच चुके हैं, यानी सेवन्थ में है, एट्थ में है, नाइन्थ में है, कुछ तो टेंथ में भी है, जिनको ऑलरेडी पता नहीं है क्योंकि उन्होंने कभी बचपन में ठीक से पढ़ा नहीं और बेस को क्लियर नहीं किया। तो आज के इस वीडियो में आपको बेस सिखाऊंगा जो कि आपको हेल्प करेगा आपके एग्जाम्स में, और खासकर जो बच्चा अगर स्कॉलरशिप के लिए भी प्रिपेयर कर रहा है उसको भी समझ में आ जाएगा। और देखो ये सीरीज स्कॉलरशिप सीरीज नाम क्यों है पता है क्या? क्योंकि ये सीरीज पढ़ने के बाद आप जो है वो स्कॉलर बन सकते हो। That's why इसका नाम जो है स्कॉलरशिप वीडियो सीरीज। और इसमें हम लोग इस तरीके के वीडियोस डालते हैं कि अगर कोई बच्चा स्कॉलरशिप का जो एग्जाम होता है जो एट्थ स्टैंडर्ड में होता है उसके लिए भी प्रिपेयर कर रहा होगा तो वो प्रिपेयर कर सकता है, इसको देख के बहुत सारी हेल्प उसको हो जाएगी। लेकिन कोई बच्चा अगर अच्छा बोलते हैं ना एक तरीके से इंप्रूवमेंट करना चाहता है अपने अंदर और वो बच्चा स्कॉलर बनना चाहता है, तो ये वीडियो सीरीज के अंदर जितने भी हम लोग वीडियोस डाल रहे हैं, खास करके मैथ्स रिलेटेड जो वीडियोस डाल रहे हैं फिलहाल में, तो वो आपको हेल्प करेगा आगे बढ़ने में। और इसके अलावा दो और सीरीज हमने स्टार्ट की हुई है mathsTricks की, वो भी आपको हेल्प करेगी। फिर हमारा साइंस का फंडा सीरीज है, वो भी आपको हेल्प करेगी, तो वो भी देख सकते हो। और आपका जो महाराष्ट्र बोर्ड का सिलेबस है उसके हिसाब से भी अगर मैं बात करूं तो आपका हमने हर सब्जेक्ट डाल के रखा हुआ है। प्लेलिस्ट आप चेक करोगे, साइंस पूरा कंप्लीट है, मैथ्स पूरा कंप्लीट है, हिस्ट्री स्टार्ट कर दिया है, ज्योग्राफी स्टार्ट कर दिया है, हर चीज, इंग्लिश ग्रामर ऑलरेडी है। तो यानी और क्या बचा है दोस्तों, हर चीज तो डाल दिया है। अब आप ये मत बोलना कि सर मराठी पढ़ाओ, तो मराठी हिंदी लैंग्वेज जो होते हैं वो अभी फिलहाल हमने स्टार्ट नहीं किया है, उसको टाइम लग सकता है, लेकिन मैं डिनाई नहीं कर रहा हूं, मैं मना नहीं कर रहा हूं, हो सकता है हम स्टार्ट करें लेकिन अभी नहीं, उसको टाइम लगेगा। लेकिन सबसे पहले जो मेन फोकस है हमारा जो बाकी सब्जेक्ट्स है उसके ऊपर है। तो उम्मीद करता हूं कि आप लोग समझ सकते हो और हमें जरूर से सपोर्ट करोगे, ठीक है। और आपको बता दूं कि हमारा इसके अलावा एक और सेकंड चैनल है जिसका नाम है जे आर टॉक्स, उसको देख लेना, क्योंकि उसमें आप लोग को अगर ऐसा कंफ्यूजन है कि आपको फ्यूचर में क्या बनना है, आई ए एस बनना है, आई पी एस बनना है, डॉक्टर बनना है, सी ए बनना है, इंजीनियर बनना है, तो कैसे बनने का क्या प्रोसेस होता है, क्या जॉब अपॉर्चुनिटीज है, सैलरी कैसा रहेगा, ये सभी चीज हमने उस टाइप के वीडियोस के अंदर डाल, डाले हैं जो आपको हमारे जे आर टॉक्स के चैनल के ऊपर मिल जाएंगे। तो so many videos, more than fifty to sixty videos हमने ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है करियर गाइडेंस के ऊपर, इंस्पिरेशनल है, मोटिवेशनल है, जो आपको हेल्प करेगा अपने लाइफ में आगे बढ़ने के लिए। तो जरूर जाके देख लेना, चैनल पसंद आएगा तो चैनल को subscribe कर लेना। और साथ ही में अगर आप कुछ मेरे से पर्सनल पूछना चाहते हो, बात करना चाहते हो, चैट करना चाहते हो, तो आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो ठीक है, तो शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। छोटा वीडियो है, पांचों के बारे में छोटा छोटा बता देंगे क्या क्या होता है। तो सबसे पहले हम लोग बढ़ेंगे यहाँ पे कि what is whole number, whole number क्या होता है। तो पहला हेडिंग है हमारा फर्स्ट है होल नंबर। होल नंबर क्या होता है, ठीक है। अब होल नंबर की अगर हम बात करें, बहुत सिंपल सा फंडा है कि अगर कोई भी नंबर, कोई भी नंबर, अब आप देखोगे तो होल नंबर क्या हो गया, जितने भी नंबर्स होते हैं वो होल नंबर्स होते हैं, जितने भी नंबर्स होते हैं वो होल नंबर्स होते हैं। लेकिन इसमें फर्क यह है कि अगर होल नंबर की मैं बात करूं तो उसको डिनोट किया जाता है अल्फाबेट, अल्फाबेट डब्ल्यू से। यानी क्या कोई मुझे कि होल नंबर लिख के दिखाओ तो उसको आप सिंबल कैसे लिखोगे, जैसे हर एक का सिंबल होता है ना, वैसे ही होल नंबर का जो सिंबल होता है वो डब्ल्यू होता है। और हमेशा एक चीज याद रखना कि होल नंबर शुरुआत होता है जीरो से, यानी कि जीरो के बाद क्या आ जाएगा वन, वन के बाद क्या आ जाएगा टू, टू के बाद three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, ऐसे करते करते कितना लिखूं यार, कोई तो नंबर होगा जो आखिरी होगा। चलो आप बताओ कौन सा नंबर आखिरी है, पता है आपको? नहीं पता, यानी कि हमको पता नहीं है कि लास्ट का जो नंबर है वो क्या होता है। दुनिया में कोई भी इंसान है उसको पता नहीं है कि what is the last number. तो हम लोग क्या लिखते हैं उसके लिए, डॉट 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 और आगे एक ऐसा सिंबल बना देने का जिसको हम लोग बोलते हैं, क्या बोलते हैं, इन्फिनिटी। इन्फिनिटी आपने नाम तो सुना ही होगा। इन्फिनिटी यानी कि जिसका कोई भी अंत नहीं हो, जिसका कोई भी कभी जो जिंदगी में खत्म ही नहीं हो सकता, उसको बोलते हैं इनफाइनाइट, अनगिनत। अनगिनत जो चीज होता है ना, हिंदी में अनगिनत बोलते हैं, we can't count it, it is called infinity. यानी कि जो नंबर जीरो से स्टार्ट हो रहा है और कभी खत्म ही नहीं हो रहा है, इंफिनिटी तक जा रहा है, तो आप लोग कैसे बोलोगे इसको, जीरो टू इंफिनिटी, जीरो से लेके इंफिनिटी तक जो नंबर्स होते हैं उसको क्या बोलते हैं, होल नंबर बोलते हैं। सिंपल है, बहुत सिंपल है, क्लियर है। तो उम्मीद करता हूं आपको समझ में आ गया। चलते हैं अगले टाइप के नंबर की तरफ, जिसका नाम है दोस्तों नेचुरल नंबर। क्या नाम है, नेचुरल नंबर। क्या होता है नेचुरल नंबर, इसकी मैं अगर बात करूं तो उसको भी सेम नेचुरल नंबर को हम लिखते हैं एन से, ठीक है, कैपिटल लेटर एन से लिखा जाता है। और इसका मतलब यह होता है कि अगर कोई भी नंबर वन से स्टार्ट हो रहा है तो वन, उसके बाद टू आ जाएगा, थ्री आ जाएगा, फोर आ जाएगा, फाइव, सिक्स, सेवन, ऐसे करते करते कहां तक जाओगे मुझे पता नहीं कहां तक जाओगे, तो लास्ट में जाओगे आप इंफिनिटी। कहां तक जाओगे, इंफिनिटी तक जाओगे। तो ये चीज को हम लोग बोलेंगे नेचुरल नंबर। जैसे होल नंबर था तो होल नंबर जीरो से लेके इंफिनिटी था, वैसे नेचुरल नंबर क्या है, वन से लेके इंफिनिटी तक है। क्लियर है, समझ में आ गया दोस्तों, बहुत सिंपल सा फंडा है। अब तीसरा चीज देखेंगे, तीसरा फंडा क्या है, तीसरा जो टाइप का आ, आपका जो नंबर्स है वो है Integers. तो अब देखते हैं Integers क्या होता है, ठीक है, बहुत सिंपल सा फंडा है इसका भी, Integers, ठीक है। और Integers को किस तरह से लिखा जाता है, तो Integers को बेसिकली जो लो, लोग जो लिखते हैं वो आई लेटर से लिखते हैं, ठीक है ना, आई से लिखते हैं। और इसका मतलब क्या होता है, तो Integers मतलब क्या होता है कि दुनिया में जितने भी नंबर्स है, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, Integers बोलते हैं, ठीक है ना। तो जितना भी नंबर पॉजिटिव में हो या फिर नेगेटिव में हो उसको हम लोग Integers बोलेंगे। जैसे कि तौर पे जीरो है तो जीरो के बाद पॉजिटिव नंबर वन आता है, टू आता है, थ्री आता है, कहां तक जाता है, इंफिनिटी तक जाता है, मुझे पता नहीं है। लेकिन जीरो के पहले भी कुछ नंबर्स होते हैं, शायद आप लोग जानते होंगे। तो जीरो के पहले भी कुछ नंबर आता है, तो जीरो के पहले आता है माइनस वन, उसके पहले आता है माइनस टू, उसके भी पहले आता है माइनस थ्री, उसके भी पहले आता है, ऐसा बहुत सारे नंबर्स आते हैं। और ये कहां तक जाता है, ये भी इंफिनिटी तक जाता है। ये भी कहां तक जाते हैं, इंफिनिटी तक जाते हैं। यानी जीरो से आगे जाओगे तो पॉजिटिव नंबर है, इंफिनिटी तक। जीरो से पहले जाओगे तो वो भी क्या है, निगेटिव नंबर से लेकिन इंफिनिटी तक। तो ऐसे टाइप के जितने भी नंबर्स होते हैं पॉजिटिव निगेटिव अनगिनत, इधर से भी इधर से भी, तो ऐसे नंबर्स को हम लोग बोलते हैं Integers. यानी कि आपको कोई पूछेगा कि बताओ माइनस फोर क्या है, तो आप बोलोगे इंटीजर है। समझ में आया? माइनस एट क्या है, इंटीजर है। माइनस हजार क्या है, इंटीजर है। वन थाउजेंड क्या है, इंटीजर है। फिफ्टी थाउजेंड क्या है, इंटीजर है। यानी जितने भी नंबर्स हो, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो, इन शॉर्ट वो क्या है, Integers है। समझ में आ गया? तो ये तीन चीज हमने देख लिया। उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं फोर्थ एंड फाइव, जो कि ज्यादा इंपॉर्टेंट है और इसके ऊपर क्वेश्चंस अलग से पूछे जाते हैं, जिसका नाम है Rational and Irrational. तो धीरे धीरे हम लोग देखते हैं, ये तीन चीज आपको समझ में आ गया होगा। लिखना चाहते हो तो आप नोट डाउन भी कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको ये चीज क्लियर हो गया होगा और इससे आपका बेस भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, अब चौथा लिखने जा रहा हूं, जिसका नाम है दोस्तों यहाँ पे Rational नंबर। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान लगा के देखोगे तो ही आपको समझ में आएगा। Rational नंबर और Irrational नंबर थोड़ा सा अलग है और थोड़ा सा आपको समझना पड़ेगा इसको ध्यान लगा के, तभी आपको समझेगा। ठीक है, तो write down fourth example, I mean to say fourth number, जिसका नाम है Rational नंबर। Rational numbers. अब ये Rational नंबर होता क्या है, चलो देख लेते हैं Rational नंबर के बारे में। तो Rational नंबर ऐसे टाइप के जो नंबर्स होते हैं, इसका जो फॉर्म होता है वो होता है पी अपॉन क्यू का फॉर्म। क्या होता है? पी अपॉन क्यू के फॉर्म में होते हैं। अब पी अपॉन क्यू फॉर्म मतलब क्या हो गया, एग्जांपल्स की अगर मैं बात करूं, जैसे कि कोई भी नंबर हो गया थ्री बाय फोर, और कोई नंबर ले लेते हैं सेवन बाय एट, और कोई नंबर ले लेते हैं टेन बाय थ्री। तो ऐसे टाइप के नंबर यानी फ्रैक्शन जिसको बोलते हैं ना, ऊपर नीचे, ऊपर कुछ नंबर नीचे कुछ नंबर, ऊपर न्यूमरेटर में कुछ नंबर डिनोमिनेटर में कुछ नंबर, तो ऐसे टाइप के नंबर्स को हम लोग क्या बोलते हैं, Rational नंबर। लेकिन वेट, यहां पे भी एक क्या है, कंसिडरेशन है, यहां पे भी एक कंडीशन है, शर्त है। एक क्या शर्त है, कंडीशन ये है कि हमेशा जो क्यू होता है या ये जो नीचे वाला नंबर होता है, जो यानी कि डिनोमिनेटर जो होगा वो क्यू जो होगा वो हमेशा क्या होगा, नॉट इक्वल टू जीरो, यानी कि कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, जीरो के अलावा कुछ भी रहे चलेगा। तो लेट सपोज आपको कोई क्वेश्चन पूछा यहाँ पे एट अपॉन जीरो, तो मुझे बताओ कि क्या ये Rational नंबर है क्या, ये एट अपॉन जीरो क्या ये Rational नंबर है क्या? आप बोलोगे ये Rational नंबर नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके नीचे जीरो आ गया, क्योंकि हमारा क्यू जो होता है यानी नीचे वाला जो नंबर होता है वो कभी भी जीरो नहीं होना चाहिए, तो ये हमारा कंडीशन है। तो ऐसे जितने भी नंबर्स है जिसके अपॉन में जीरो ना आए और वो फ्रैक्शन में हो, एक दूसरे के अपॉन में हो, तो वो टाइप के नंबर को हम लोग क्या बोलते हैं, Rational नंबर बोलते हैं। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि आपको ये चीज भी समझ में आ गया होगा। आप चलते हैं आखिरी की तरफ, यानी कि फिफ्थ टाइप ऑफ नंबर जो हमें आज स्टडी करना है, and one of the most important number जो कि आपको अक्सर पूछता है, इसके ऊपर तो चैप्टर भी बने हुए हैं, बहुत सारे लोग को ये चीज जमता ही नहीं है, जिसका नाम है दोस्तों Irrational नंबर। ठीक है, इसको करा देते हैं और हमारा आज का जो लेक्चर है वो समाप्त हो जाएगा। क्या नाम है? Irrational, Irrational numbers. ठीक है, अब देखते हैं ये Irrational नंबर होता क्या है। अब देखो Irrational नंबर की अगर बात करूं कि ये एक ऐसा नंबर है जिसका जो डेसिमल पॉइंट होता है वो क्या होता है, रिपीट होता रहता है। क्या होता है यहां पे कि जो डेसिमल पॉइंट होता है वो क्या होता है, नॉन टर्मिनेटिंग होता है और नॉन रिकरिंग होता है। यानी कि एक तरीके से क्या मैं बोल रहा हूं, ये इसका क्या होता है, डेसिमल पॉइंट जो होता है, मैं आपको बताऊंगा एग्जांपल के थ्रू बताऊंगा, समझ में आ जाएगा, लेकिन डेफिनेशन पहले सुन लो कि इसका जो डेसिमल पॉइंट होता है या फिर डेसिमल जो वैल्यू जो आते हैं ना दोस्तों, एक्सपांशन जो होता है वो क्या होता है, is non terminating.
नॉन टर्मिनेटिंग, और एक और चीज मैंने बोला नॉन रिकरिंग। अब इसका मतलब क्या होता है थोड़ा सा समझने की कोशिश करो। क्या बोला मैंने कि इसके जो डेसिमल्स के बाद जो नंबर आते हैं, अगर कोई भी नंबर है उसके पॉइंट के बाद कुछ नंबर्स जो आते हैं वो नॉन टर्मिनेटिंग होता है, यानी कभी खत्म ही नहीं होगा। मतलब पॉइंट के बाद नंबर आते ही जाएंगे, आते ही जाएंगे, आते ही जाएंगे, कभी खत्म ही नहीं हो रहा है, तो वो क्या हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग हो गया। एग्जांपल बताऊंगा आपको, देखो यहाँ पे थोड़ा ध्यान से। तो नॉन टर्मिनेटिंग हो गया यानी पॉइंट के बाद जो नंबर्स आएंगे वो कभी खत्म ही नहीं होंगे, तो non terminating and non recurring. Recurring का मतलब होता है रिपीट ना होना, यानी कि पॉइंट के बाद जो नंबर्स आ रहे हैं वो रिपीट नहीं हो रहे, अलग अलग नंबर्स आते जा रहे, आते जा रहे, आते जा रहे। एग्जाम्पल के तौर पर यहाँ पे देखूं अगर, तो एग्जाम्पल है Irrational नंबर का। जैसे कि अगर मैं बात करूं, सबसे पहला एग्जाम्पल है रूट टू। अभी जो रूट टू है इसका वैल्यू अगर आप निकालते हो तो इसका जो वैल्यू आता है वो आता है, देखो यहाँ पे one point four one four two one, और आगे ये चलता ही जा रहा है, खत्म नहीं हो रहा है। यानी कि क्या बोल रहा हूं मैं कि one point four one four two one और ये आगे आते ही जाएंगे, बहुत सारे अलग अलग नंबर आते जाएंगे, मैंने पूरा नहीं लिखा है। इसका मतलब आप देखोगे जो रूट टू का जो वैल्यू आ रहा है ये one point four one four two one, इसमें आप देखोगे कि पॉइंट के बाद ये जो डेसिमल है, पॉइंट के बाद जो नंबर्स आ रहे हैं वो नॉन टर्मिनेटिंग, यानी खत्म हो रहे हैं क्या, देखो ये डॉट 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 आते ही जा रहा है, खत्म ही नहीं हो रहा है। बहुत सारे नंबर होंगे जो कि मैंने लिखा नहीं है, ये आते ही जा रहे हैं, खत्म नहीं हो रहे, यानी कि ये क्या हो गया, नॉन टर्मिनेटिंग हो गया। और यहाँ पे देखोगे तो कोई भी नंबर जो है रिपीट नहीं हो रहा है एक के बाद एक, जैसे फोर के बाद वन आ गया, वन के बाद फिर फोर आ गया, फोर के बाद टू आ गया, टू के बाद वन आ गया, तो कोई भी ऐसा नंबर नहीं आया जो एक के बाद एक आया, यानी टू के बाद टू आया, ऐसा कोई नंबर रिपीट हुआ क्या, नहीं हुआ। यानी कि अगर कोई भी नंबर में पॉइंट के बाद अगर खत्म ही ना हो कोई नंबर या फिर कोई नंबर रिपीट ही ना हो, तो ऐसे टाइप के नंबर्स को ही हम लोग बोलते हैं Irrational numbers. और एग्जांपल देखते हैं, रूट टू समझ गया। वैसे दोस्तों रूट थ्री भी इसका ही एग्जांपल है, रूट थ्री, रूट फाइव, ये सब जो होते हैं ना Irrational नंबर ही होते हैं। तो रूट थ्री का भी जो वैल्यू होता है वो होता है दोस्तों वन पॉइंट सेवन थ्री टू, और ये चलता ही रहता है। तो आप देखोगे यहाँ पे कि पॉइंट के बाद जो है नंबर चलते ही रह रहे हैं, यानी कि खत्म नहीं हो रहे, नॉन टर्मिनेटिंग है, खत्म हो रहे, खत्म नहीं हो रहे, चलते ही रह रहे, नॉन टर्मिनेटिंग। एंड दूसरा रिपीट नहीं हो रहे, सेवन के बाद थ्री आया, थ्री के बाद टू आया, टू के बाद कोई और नंबर आएगा, वन आएगा, तो इस प्रकार जो है वो कभी रिपीट नहीं होंगे, यानी नॉन रिकरिंग है। तो इसके लिए रूट थ्री भी हमारा क्या है, Irrational नंबर है। और एक और बहुत ही बढ़िया वैल्यू है, एक और बहुत ही बड़ा नंबर है, बहुत ही अच्छा नंबर है, आप देखोगे अगर तो उसका नाम है दोस्तों, यहाँ पे मैं लिखने जा रहा हूं पाई। आप सभी को पता है पाई, ये वर्ड आपने सुना होगा पाई। तो पाई का जो एक्चुअल वैल्यू होता है वो होता है ट्वेंटी टू अपॉन सेवन, आपने यही सब पढ़ा है। लेकिन इसका डेसिमल में भी एक वैल्यू होता है जो कि बहुत कम लोग जानते होंगे। तो पाई का जो डेसिमल में वैल्यू होता है मैं पहले लिख देता हूं, वो होता है दोस्तों three point one four one five nine two six five, और ये चलता ही रहता है, खत्म ही नहीं होगा, ये कभी खत्म ही नहीं होगा, इतना लंबा होता है कि कभी खत्म ही नहीं होगा। यानी कि जो पाई का वैल्यू होता है तो हम लोग क्या लेते हैं यूजुअली, हम लोग को जब कैलकुलेट करना होता है तो हम लोग सिर्फ थ्री पॉइंट वन फोर लेते हैं, यानी कि पॉइंट के बाद सिर्फ दो नंबर लेते हैं। लेकिन एक्चुअल में मैथ्स में हम लोग जब डीप में घुसेंगे और समझने की कोशिश करेंगे तो ये जो पॉइंट है, ये पॉइंट के बाद नंबर आते ही जा रहे हैं, three point one four, one five, nine two six five, आगे बहुत सारे नंबर आते ही जाएंगे और कभी भी ये क्या हो जाएगा, खत्म नहीं होगा, यानी कि नॉन टर्मिनेटिंग है। और इसमें आप देखोगे तो कोई भी नंबर एक के बाद एक रिपीट नहीं हो रहा है, वन के बाद फोर आ रहा है, फिर वन आ रहा है, फाइव, नाइन, टू, अलग अलग नंबर आ रहे हैं, एक के बाद एक अलग अलग नंबर आ रहे हैं, इसीलिए ये नॉन रिकरिंग भी है। तो इसीलिए ये जो टाइप के नंबर्स होते हैं वो क्या होते हैं, Irrational numbers होते हैं। क्लियर दोस्तों, समझ में आ गया कि क्या होता है Irrational नंबर। तो यही था दोस्तों हमारा आज का जो लेक्चर, जिसमें हमने को पांच अलग अलग टाइप के नंबर्स देखा, चाहे वो Whole नंबर हो क्या होता है, Natural number क्या होता है, Integers क्या होता है, Rational numbers क्या होता है, Irrational numbers क्या होता है, ये सभी चीज हमने आज डिस्कस कर लिया। एंड मैं पूरी उम्मीद करता हूं कि ये पांचों नंबर जो सिस्टम है आपने पढ़ने के बाद पूरे जिंदगी में कभी भी आपको प्रॉब्लम नहीं होगा ये पांचों नंबर्स को आइडेंटिफाई करने में या फिर पांचों नंबर्स को डिफरेंशिएट करने में। और आपको कोई पूछेगा कि बेटा बताओ कि ये कौन सा टाइप का नंबर है, तो आप तुरंत बता सकते हो, इतना आपके अंदर कैपेबिलिटी आ चुका है। क्लियर है दोस्तों? तो उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा। तो इसी के साथ हमारा ये जो आज का जो लेक्चर है वो मैं करता हूं समाप्त। एंड इसी प्रकार के और भी आपको वीडियोस चाहिए तो प्लीज हमें कॉमेंट करके बताना कि आपको और कौन कौन से टॉपिक के ऊपर वीडियोस चाहिए, जरूर से कॉमेंट बॉक्स में कमेंट करके दिखाना। और साथ में ये भी कॉमेंट करना कि कैसा लगा आपको ये आज का वीडियो, अपनी राय और सजेशन जरूर से देना। तो वीडियो पसंद आया दोस्तों, अच्छा लगा होगा तो प्लीज ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, share जरूर से करना। जो हम लोग आपके लिए मेहनत कर रहे हैं, कुछ एक्स्ट्रा नॉलेज देने की कोशिश कर रहे हैं जो कि आप लोग को शायद और कहीं मिलेगा नहीं, तो प्लीज ये जो नॉलेज वाले वीडियोस होते हैं प्लीज ज्यादा से ज्यादा share करना अपने सारे फ्रेंड्स एंड रिलेटिव्स को। साथ ही में अगर आपने अभी तक इस चैनल को subscribe नहीं किया है तो फटाफट से हमारे इस चैनल को भी subscribe कर देना। साथ में एक बेल आइकन होता है उसको भी प्रेस कर देना ताकि फ्यूचर में कोई भी वीडियोस को हम अपलोड करेंगे तो आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.